Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो बच्चों, मजे में हो? तो आज हम स्टडी करने वाले हैं हमारा सेवन चैप्टर Geography का, जो कि है रॉक एंड रॉक टाइप। हमने हमारे पिछले लेक्चर में, मतलब कि लेक्चर नंबर वन में क्या देखा था, थ्री टाइप ऑफ रॉक होते हैं, ठीक है। So first type of rock क्या था, आइग्नस रॉक था, ठीक है। उसके बारे में हमने अच्छी तरह से सारी चीजें देखी हुई थी कि वो रॉक कैसे बनता है, कहाँ से आता है, ये सारी चीजें हमने फर्स्ट वाले लेक्चर में देखा था, ठीक है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा हो तो प्लीज जाके एक बार से वो फर्स्ट लेक्चर देख लो, ताकि आपका ये पूरा चैप्टर बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो जाए। ओके, सो इस चैप्टर में सेकेंड टाइप ऑफ रॉक कौन सा है वो देखते हैं, सेडिमेंट्री रॉक, ठीक है। सेडिमेंट्री रॉक क्या है, हमारा सेकेंड टाइप ऑफ रॉक है। अब ये रॉक कहाँ से बनता है और कैसे बनता है उसके बारे में हम जानने वाले, ठीक है। तो जैसे आप लोगों को पता है कि दिन पे दिन नेचर चेंज होता जा रहा है, ठीक है। सो परिवर्तन होते जा रहा है, तो इसके कारण क्या होते जाता है, देखो यहाँ पे continuous variation in the temperature, ठीक है। कंटिन्यूअस जो वेरिएशन होता है टेम्परेचर में, टेम्परेचर के अचानक से चेंज होने की वजह से ये जो रॉक होता है वो क्या होता है, डेवलप होता है, ठीक है। ये रॉक का आ, जैसे आप लोग को पता होगा कि अचानक से बारिश आ जाती है, बहुत ज्यादा प्रमाण पे भी बारिश आती है कभी कभी, ठीक है। सो बहुत ज्यादा प्रमाण पे जब बारिश आती है तो क्या होता है, जो हमारा रॉक होता है सेडिमेंट्री रॉक, उसमें अलग अलग तरह के जो रॉक होते हैं उस पर बहुत ज्यादा जोर से पानी का दबाव पड़ने के कारण वो बिखरने लग जाते हैं, ठीक है, वो बिखर जाते हैं। उससे क्या हो जाता है, उनके जो अलग अलग मिनरल्स जो होते हैं उनके अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की चीजें पाई जाती है, ठीक है। ये हमने पहले वाले लेक्चर में देखा हुआ है, तो आप लोग जरूर से जाके देख लो, ठीक है। चलो, तो अलग अलग जो रॉक होते हैं उसमें बहुत ज्यादा टेम्परेचर चेंज होने के वजह से, अलग अलग जैसे बहुत ज्यादा जोर से बारिश आने के कारण या बहुत ज्यादा जोर से तूफान वगैरह आ जाने के कारण अचानक से क्या होता है कि जो बड़े बड़े पत्थर होते हैं उन पे बहुत जोर का प्रेशर पड़ता है, ठीक है। ये प्रेशर पड़ने के कारण क्या हो जाता है, वो धीरे धीरे बिखरने लग जाते हैं और उनके अंदर जो अलग अलग टाइप ऑफ मिनरल्स पाए जाते हैं वो मिनरल्स क्या हो जाते हैं, पानी के साथ या हवा के साथ दूसरी दिशाओं में बह के चले जाते हैं। अब आपको पता है कि जब भी आप बिना चश्मा लगाए या ऐसे ही रोड पे जाओगे जहाँ पे बहुत जोर की हवा आती रहेगी, ठीक है, बहुत जोर की हवा आती रहेगी, मिट्टी वगैरह वाली जगह हो, तो उस टाइम पे जब हवा चलती है तो उसके साथ साथ धूल के जैसे बहुत जोर से मिट्टी भी उड़ के हमारे ऊपर आता है। तो उसी तरह से क्या होने लग गया कि अचानक से जो तूफान आने लग गया या बहुत जोर की बारिश आने लग गई, तो इन कारणों से जो मिट्टी पत्थर जो थे वो पत्थर धीरे धीरे टूटने लग गए और टूट टूट के अलग अलग तरह तरह से बिखरने लग गए और अलग अलग दिशाओं में चले गए। कुछ मिनरल्स और उनके अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट मिनरल्स पाए जाते थे वो पानी के साथ बहते बहते अलग अलग नदियों में चले गए, ठीक है, नदियों में चले गए। उसी के साथ साथ जैसे अभी बारिश आता है तो बारिश का पानी हर एक अलग अलग जगहों पे जाता है, नदी किनारे जाता है, समुद्र में जाता है, कहीं और चले जाता है, नालाओं में वगैरह में जाता है, कुएं में चले जाता है, अलग अलग जगहों पे वो पानी चले जाता है, ठीक है। तो वो पानी के साथ साथ जो उस मिट्टी के अंदर के जो मिनरल्स थे वो भी बह के जाने लग गए, ठीक है, दूसरे दूसरे जगहों पे जाने लग गए थे उन बारिश के पानी के साथ में मिल मिल के, ओके। वो सॉल्यू उनके जो मिनरल्स थे वो सॉल्यूबल हो गए, वाटर के साथ मिलके दूसरी जगहों पे जाने लग गए थे, ठीक है। दे ट्रांसपोर्टेड बाय रिवर, वो रिवर में चले गए। बहुत सारे जगह क्या होने लग गया कि जब भी बारिश तूफान आता था तो उसका पानी किस में जाता है, रिवर में जाता है, नदी नाले ये सारी चीजों में, लेक्स वगैरह में, ये सारी चीजों में वो पानी बह के चले जाता है। तो उन्हीं पानियों के साथ साथ में जो रॉक्स थे, जो पत्थर थे, वो टूटने के कारण उनके अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट मिनरल्स पाए गए वो मिनरल्स उनके साथ साथ में बह बह के चले गए, ठीक है। अब वो जब दूसरी जगहों पे चले जाएंगे तो वो क्या करेंगे, एक लेयर बनाने लग गए थे, ठीक है। अब आप लोग को मैंने बताया कि वो क्या हो गए थे, बड़े पत्थरों में से छोटे पत्थरों में कन्वर्ट हो गए थे, जैसे मिट्टी हो जाते हैं उतने कमजोर हो गए थे, उनके अंदर का मिनरल्स निकल चुका था तो वो बिखरने लग गए थे और बिखरने के कारण उनका आकार क्या हो गया था, बहुत छोटा हो गया था। तो इसके कारण जब वो नदी किनारे या आ, किसी भी जगह पे जाने लग गए थे तो वो उस जगह पे क्या करने लग गए थे, लेयरिंग करने लग गए थे, ठीक है। एक जगह पे पहले एक सतह आई मिट्टी की, उसके ऊपर दूसरी सतह आई, उसके ऊपर तीसरी सतह आई, तो वो ए वन बाय वन क्या करने लग गए थे, लेयरिंग करने लग गए थे। और इससे क्या होता था कि जो पहला वाला जो अपर लेयर होता है, upper layer exert heavy pressure on a lower layer. वो क्या करता था, अपर लेयर जो होता था वो बहुत हैवी प्रेशर डालता था किसके ऊपर, जो लोअर लेयर होता है, ठीक है, जो नीचे का लेयर होगा वो अपर लेयर क्या करता था, नीचे के लेयर पे बहुत ज्यादा प्रमाण पे प्रेशर डालता था, ठीक है। इसी प्रेशर के कारण क्या होने लग गया था कि जो बहुत सारे आ, जैसे डेड एनिमल्स वगैरह होते हैं, आप लोगों को पता होगा, जैसे कुछ सुनसान जगह हो या नदी किनारे नाले साइड में क्या होता है कि बहुत सारे मरे हुए कुत्ते बिल्ली या फिर बहुत सारे अलग अलग जो एनिमल्स होते हैं वो बह के पानी के साथ में भी आ जाते हैं, कहीं ना इधर उधर किसी भी जगह से वो आने लग जाते हैं। उसी के साथ साथ प्लांट के भी कुछ टुकड़े, जैसे आ, कोई प्लांट है, अभी तूफान आया तो वो प्लांट क्या हो जाता है, पेड़ जो रहता है वो गिर जाता है, ठीक है। पेड़ गिरने के कारण क्या हो जाता है कि जिस जगह पे वो गिरा उसके ऊपर और ज्यादा मिट्टी का प्रेशर आ गया तो वो क्या हो जाता है, दब जाता है। तो इसी कारणों से जो अलग अलग डेड एनिमल्स थे, जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डेड एनिमल्स होते हैं, वो सारे डेड एनिमल्स के जो रिमेन्स थे, मतलब उनके जो अस्थि, उनका जो बॉडी था वो लेयर्स, दो लेयर के बीच में क्या हो जाते थे, दब जाते थे, ठीक है। दो लेयर्स के बीच में दबने लग गए थे, डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स भी आके लेयर्स के बीच में क्या हो जाते थे, दब जाते थे, ठीक है। और वो दब जाने के कारण ही आप लोगों को पता होगा कि अभी भी हमने हिस्ट्री में बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स देखे हुए हैं हमारे पुराने टाइम में, कैसे हमें आ, हमारे जो पूर्वज थे उनके आ, उनके बारे में पता चलता है। तो वो कैसे पता चलता है कि जैसे आप लोगों को पता है टाइम बदला, ठीक है, टाइम बदला, बहुत सारी चीज़ें बदली, तो इसके कारण जब वो नीचे धरती के नीचे जाने लग गए, उधर पे खुदाई होती है, ठीक है, बहुत सारे साइंटिस्ट वगैरह क्या करते हैं, खुदाई करते हैं। अब खुदाई करते हैं तो उसमें से हमें हमारे पूर्वजों के रिमेन्स मिलते हैं, हमारे आ, पहले क्या क्या हुआ है, इंदूस वैली, ये सारी चीज़ें आप लोगों ने हिस्ट्री में देखा हुआ होगा। तो ये चीज़ों के बारे में हमें इन्हीं कारणों से पता चलता है। जब टाइम बदलता है, समय बदलता है, और समय के साथ साथ जो हमारे रिमेन्स होते हैं वो उसके अंदर दबने लग जाते हैं, और बहुत टाइम के बाद जब हम उसको खोदते हैं तो उसमें से उनकी हड्डियां मिलती हैं, उनके आभूषण मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ें हिस्ट्री का टॉपिक है, हम थोड़ा सा समझाने के लिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि कैसे ज्योग्राफी में होता है। जब वो लेयर, एक लेयर नीचे है, उसके ऊपर कोई जानवर आ गया, वो दब जाता है, ठीक है, जानवर का जो डेड सेल जो होता है उसका वो क्या हो जाता है, दब जाता है दूसरी लेयर के बीच में, तो वो एक आ, अपना एक अलग सा डिजाइन बना लेता है। जैसे आपको पता ही होगा कि कोई हड्डी किसी का रहता है तो वो उसका ढांचा वो उस आकार में आ जाता है, और जब बहुत टाइम के बाद अगर हम उसे खोदेंगे तो उतने उतना जो एरिया रहेगा वो उसकी बॉडी के वजह से बचा हुआ रहेगा, उसमें मिट्टी नहीं जाएगी क्योंकि वहां पे उसका बॉडी है। तो इस तरह से वो जो डेड सेल्स थे वो क्या होने लग गए थे, उनके रिमेन्स मिट्टियों के बीच में दबने लग गए थे, ठीक है। देन देखते हैं जो सेडिमेंट्री रॉक था वो क्या था। जनरली वो कहाँ पे क्या क्या होता था उसमें, वो बहुत लाइट वेट के होते थे। मैंने आप लोग को अभी बताया कि वो धूल के जैसे, मतलब जैसे अगर जोर की हवा आई तो वो उड़ जाते थे, ठीक है, उतने लाइट वेट होने लग गए थे वो। किस कारण से? बारिश और तूफान के कारण से उनके जो रिमेन्स थे वो टूटने लग गए थे, वो उनका आकार क्या हो गया था, बहुत फ्लैट हो गया था, टूट गया था, तो इसके कारण वो धूल में परिवर्तित हो गए थे। तो जैसे आ, हवा के कारण या तूफान के कारण वो उड़ने उड़ जाए, इतना ज्यादा वो लाइट वेट हुआ करते थे, ओके, हुआ करता था, ठीक है। देन हमें क्या बताया गया है कि जैसे आ, आप लोगों को ये सारी चीजें हैं, सैंडस्टोन, ठीक है, सैंडस्टोन, लाइमस्टोन, शेल, ये सारी चीजें सेडिमेंट्री रॉक में पाई जाती है, ठीक है। जैसे आप लोग समुद्र किनारे वगैरह जाते होंगे तो आप लोगों को बहुत सारे सेल दिखते होंगे, और उसी के साथ साथ खुदाई वगैरह होती है किसी जगह पे तो उसमें सैंडस्टोन, ये सारी स्टोन वगैरह, ये सारी अलग अलग तरह की पत्थरें मिलती है। अब इसके नेक्स्ट वाले लेक्चर में हमें पता चलेगा कि स्टोन कैसे बनता है, या मार्बल आप लोगों ने सुना होगा, आप लोगों के घर में यूज होता होगा, ये मार्बल कैसे बनता है, किन पत्थरों को मेल, किन पत्थरों को जोड़ने से, किन पे रिएक्शन करने से क्या नया नया चीज़ें निकलती है, स्टोन कैसे बनती है, स्टोन, हीरा हमारा डायमंड कैसे बनता है, अलग अलग चीज़ें कैसे बनती है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पत्थर मिट्टी वगैरह से जोड़ के ये कैसे बनाई जाती है, ये सारा चीज़ें हम हमारे नेक्स्ट वाले लेक्चर में देखने वाले हैं, ठीक है। सो वो हमारा लास्ट लेक्चर होगा। आई होप सो कि आप लोगों को समझ में आया होगा सेडिमेंट्री रॉक के बारे में, एंड उसको बस एक बार जाके रीड कर लो, अच्छी तरह से आप लोग का ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा। तब तक के लिए ना सबसे पहले लाइक कर दो एंड सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।